Hello all my dear students, uh, welcome back again on my YouTube channel Literature'sWorld. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के अंदर एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ 8th क्लास का जो आपका इंग्लिश का जो मॉडल पेपर आया है, जो कि आपका मेन जो एग्ज़ाम होगा 27 अप्रैल को होगा। तो इस मॉडल पेपर को हम डिटेल के अंदर एक्सप्लेन करेंगे। हालांकि यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोज़ हैं जिन्होंने इस मॉडल पेपर को डिस्कस किया हुआ है, तो आपने इनको देखा भी होगा। तो इस वीडियो में ख़ास क्या है, देखिए उन्होंने जस्ट उनको, उन्होंने आपको इस मॉडल पेपर के आंसर बताए हैं कि भाई ये इसका क्वेश्चन है और ये इसका राइट आंसर है। बट उन्होंने रीज़न या फिर उसके पीछे की जो ग्रामेटिकल क्या कारण हैं, क्या रीजंस हैं, यानी कि ग्रामेटिकली नहीं समझाया कि आपको क्या करना होगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपको यही सेम टू सेम क्वेश्चन वहाँ को देखने को मिले। बट जैसी ग्रामर यहाँ पे दी गई है, इस ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। भी क्वेश्चन ये नहीं होगा, क्वेश्चन कोई और होगा, आंसर्स कोई और होंगे। तो ये नहीं है कि आपको ये मॉडल पेपर याद करना है। ठीक है कि अब जब इसको एक्सप्लेन करेंगे तो वो तो याद हो जाएंगे, आपके रिमेंबर रह जाएंगे। बट वहाँ पर जो क्वेश्चंस और टाइप के आएंगे, हम उनको कैसे सॉल्व करें। तो जो आपका ये मॉडल पेपर है, इसमें जो भी क्वेश्चंस आएंगे, उसमें जो भी ग्रामर के टॉपिक जैसे जैसे आते जाएंगे, तो मैं साथ के साथ आपको ग्रामर की, ग्रामर भी समझाता चलूँगा कि जैसे कि आपका पहला पहला क्वेश्चन दे रखा है, साउंड वाला क्वेश्चन है, तो साउंड को हम कैसे पहचान सकते हैं, या फिर इसको ये आंसर सही क्यों है, अगर वहाँ पर कोई आएगा तो हम क्या करेंगे। तो इसलिए अगर आप डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन और साथ में आप ग्रामर भी लर्न करना चाहते हैं, साथ ही साथ जो आपके चैप्टर्स की जो इम्पोर्टेंट चैप्टर्स हैं उनके जो क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं उनको भी अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखिए। अदरवाइज़ मैं तो ये कहूँगा कि अपना टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि ठीक है कुछ यूट्यूबर्स होते हैं कि हमें व्यूज़ चाहिए, लाइक्स चाहिए, नहीं, इट डजेंट मैटर, जस्ट आपको कोई चीज़ सीखने को मिलनी चाहिए। तो ठीक है, अब ज़्यादा और एक बात देखिए, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, डिटेल के अंदर समझाना है, ऐसे ही कोई 10 15 20 मिनट में तो ये तो है नहीं भी आपको आंसर बता दिए और करवा दिए। वो तो आप यूट्यूब पर बहुत सी वीडियोज़ हैं वो वहाँ पर पड़े हैं, आप वहाँ से देख सकते हो। मेरा जो मेन पर्पज़ है इस वीडियो के अंदर वो ये है कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिले, जो कि आपके सिर्फ 8th में नहीं, आगे भी 9th 10th प्लस वन प्लस टू के अंदर काम आएगा। तो ठीक है, तो जो जिसके पास टाइम है लॉन्ग वीडियो को आराम से देखने का, वो इस वीडियो को देखे, अब अदरवाइज़ बाकी इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं आप। ओके, तो देखिए 27 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम है, इसके लिए आप सभी को ऑल दी बेस्ट, अपना बेस्ट करके आना। मैं अभी ट्राई करूँ आपको बढ़िया से बढ़िया करवाने के लिए। ढाई घंटे का आपका पेपर होगा, 80 नंबर का पेपर, ठीक है। तो पहला पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, choose the word with different sound of underlined letters. असल में ऐसा क्वेश्चन क्या होता है कि आपको A B C D four options दिए जाएंगे, वहाँ पे कुछ स्पेलिंग्स लिखी होती है और नीचे उस, उस स्पेलिंग्स के अंदर स्पेशली वॉवल्स को, जैसे कि वॉवल्स आपके ए आई यू ई ये वाले, इनको इनके नीचे अंडरलाइन कर देते हैं कि किस स्पेलिंग के अंदर ये वाला वॉवल है वो डिफरेंट टाइप की साउंड निकाल रहा है। डिफरेंट टाइप के साउंड में कैसे हमें क्या पता चलेगा? इसके लिए ज़रूरी है कि आपको वो पहले स्पेलिंग सुनी होनी चाहिए, आपने वो स्पेलिंग बोली हुई होनी चाहिए। बाई चांस चलो ये तो 8th का लेवल आपको ज़्यादा टफ नहीं करेगा, इतना उलझाएगा नहीं, बट बड़े लेवल पर वो स्पेलिंग अगर कंपटीशन एग्जाम होते हैं तो अगर आपको स्पेलिंग सुनी हुई नहीं है, आपको उसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन नहीं पता, तो तब आप कंफ्यूज हो सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं कौन से हैं। तो देखिए पहला जो आपका ऑप्शन ए के अंदर दे रखा है वो है वॉल। <clears throat> वॉल देखिए पहले तो वॉल दे रखा है, फिर सेल दे रखा है, फिर कॉल दे रखा है, फिर हॉल दे रखा है। हालांकि देखने में आंसर तो इसका जो सही है वो तो बी है, बट बी क्यों है हमें ये देखना है। देखो जो पहला लेटर है वॉल, उसके अंदर जो ए जो आपका अल्फ़ाबेट जो कि आपका वॉवल है अंडरलाइन किया हुआ है, वहाँ पर जो ए है वो साउंड दे रहा है ओ की, जैसे कि वॉल। फिर आपका जो सी के अंदर है कॉल, वहाँ पर भी जो ए है वो साउंड दे रहा है ओ की, जैसे कि मैच करो वॉल, कॉल, और डी वाला है हॉल। तीनों ए, सी और डी, इनके अंदर जो साउंड है वो सेम है, ओ का साउंड है। बट बी को देखिए वहाँ पर S A L E sol नहीं है, ये सेल है, तो उनका ओ साउंड है, बी का ए साउंड है। इस प्रकार आप कह सकते हो कि भाई जो ए है, सी है, डी है, इनका साउंड तो सेम है, बट हमें ऑप्शन में ऊपर क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन में ये लिखा है choose the word with different sound of underlined letters. तो जो बी वाला है इसका साउंड आपका डिफरेंट है, और डिफरेंट क्यों है मैंने आपको ये भी बता दिया। नीचे फिर दो नंबर क्वेश्चन दे रखा है बीस्ट, लीस्ट, रिच, रेडी। देखिए अब सेम ए वाले के अंदर ई ए का साउंड, बी वाले में फिर ई ए का साउंड, यहाँ पर तो ई का साउंड आ रहा है जैसे कि बीस्ट, फिर बी के अंदर लीस्ट और सी के अंदर रीच, यानी कि बड़े ई की मात्रा आ रही है, आप ये कह सकते हो जैसे कि beach, least, reach. But ready के अंदर ये रीडी नहीं है, ये रेडी है, ए का साउंड आ रहा है, इसलिए जो आपका बी सेकंड क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर रहेगा डी। और क्यों रहेगा? क्योंकि इसका साउंड ए वाला है, ए बी सी का ई वाला है, तो तीन में तो ई है और नंबर फोर वाले में ए है, तो E E E but fourth वाले में ए साउंड आ रहा है, इसलिए राइट आंसर इज डी। तो ये जो साउंड वाला क्वेश्चन है आपके हो सकता है वहाँ पे और आए, ये सेम ना आए, बट पहचानना कैसे आपको, ये आपको मैंने आइडिया दे दिया। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर जो आपका थर्ड है, choose the correct plural word child is. अब ये आपका क्वेश्चन बना है, वो बना आपका सिंगुलर और प्लूरल से। अब इसके लिए तो आपको कोई ट्रिक नहीं लगा सकते, आपको जितने भी आपके बुक के अंदर कहीं से अपने जो नॉर्मल जो आपके सिंगुलर प्लूरल नंबर दिए हुए हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। हम नॉर्मली देखते हैं कि भाई एस लगा दिया तो प्लूरल बन गया, बट ऐसा नहीं है, उसके रूल्स हैं, वो आपको अपनी गाइड में पढ़ने पड़ेंगे। कहाँ पर एस लगता है, कहाँ पर ई एस लगता है, कब वी ई एस लगता है। तो स्पेशली आप उनको पढ़िए जो कि थोड़े से ऑब्जेक्शन के अंदर हैं, यानी कि अलग हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए चाइल्ड, अब नॉर्मली हम देखेंगे तो वही लगता है भी चाइल्ड है, इसके पीछे एस लगा दो और चाइल्ड का चाइल्ड्स बन गया, लो हो गया प्लूरल। बट नहीं, चाइल्ड का जो पर्टिकुलर जो आपका प्लूरल होता है वो होता है चिल्ड्रन, जैसे कि चाइल्ड बच्चा और चिल्ड्रन बच्चे। इस प्रकार के जो आपके जो थोड़े से आपके मेन मेन जो दिए हैं गाइड के अंदर या फिर कहीं बुक के अंदर, आप उनको थोड़ा दो ध्यान से ज़रूर देख कर जाइए। हो सकता है वो आपको ऐसा ही वो क्वेश्चन दे, जैसे मैन का होता है एम ए एन तो एम ई एन हो जाता है। जो आपको थोड़े से चेंजेबल लगते हैं, थोड़े से डिफरेंट हैं, थोड़ा सा उनको आप ध्यान से ज़रूर देख कर जाना। तो इसका जो राइट आंसर है वो तो है बी, चिल्ड्रन। चाइल्ड्स नहीं है, चिल्ड्रंस नहीं है, बॉयज़ तो बिल्कुल ही अपोजिट हो गया। अब बॉय होता तो उसका बॉयज़ कर देते, और ये चाइल्ड का चाइल्ड से नहीं होता, चाइल्ड का चिल्ड्रंस नहीं होता, चाइल्ड का चिल्ड्रन होता है। अब आगे जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, चूज द करेक्ट प्लूरल, वो सेम ही है, यानी कि दो क्वेश्चन आपके प्लूरल वाले दे रखे हैं, सिंगुलर यानी कि नंबर्स का जो टॉपिक है आपका वहाँ से दे रखा है। अब यहाँ पर देखो टूथ, हमें इसका प्लूरल देखना है। इसका मतलब ये होगा कि भाई टूथ है वो तो सिंगुलर होता है, यानी कि आपका एक दांत है तो उसको टूथ कहते हैं, और अगर अपने सारे दांत हैं तो उनको आपको टिथ कहना पड़ता है। जो राइट आंसर है वो तो आपका है ए, टिथ। तो अब देखिए एक यहाँ पे आप एक चीज़ समझ सकते हो कि जिसके जिस स्पेलिंग के अंदर डबल ओ होता है ना, उसका डबल ओ का डबल ई कर दोगे तो वो सिंगुलर हो जाएगा। जैसे कि एग्जांपल है फुट, हो सकता है ये वो टूथ ना देकर वहाँ पर फुट दे दे आपको, तो फुट का जो बनेगा वो बनेगा फिट। फुट होता है आपका एक पैर और फिट होते हैं आपके दोनों पैर, ठीक है। ऐसे ही <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी अगला क्वेश्चन आपका है जो कि फाइव और सिक्स है, चूज द करेक्ट आर्टिकल।
बहुत सारे इसके अंदर बच्चे कंफ्यूज भी हो गए थे क्योंकि ये आर्टिकल का टॉपिक है। ओके, आर्टिकल्स मेनली क्या होता है कि आपके एडजेक्टिव का पार्ट है, डिटरमिनर का। डिटरमिनर को आगे क्लासिफिकेशन किया जाता है तो आगे आर्टिकल का टॉपिक निकल के आता है। आर्टिकल तीन होते हैं, ए, एन और दा या फिर दी। अब ये दा और दी, इसका भी आगे अगर आपका जो स्पेलिंग है उसका अगर साउंड वॉवल है तो आप उसको दी बोलते हो, अगर कॉन्सोनेंट है तो आप उसको दा बोलते हो। जैसे कि अर्थ है तो दी अर्थ होगा और बॉय बोलना है तो दा बॉय होगा, ना कि दी बॉय, ठीक है। तो तीन आर्टिकल आपके ए, एन, दा या फिर दी जिसको आप कह देते हो। और नंबर फोर वाला भी एक आर्टिकल है जो कि नया है, यानी कि नो आर्टिकल। जरूरी नहीं है कि हर स्पेलिंग के आगे आपका आर्टिकल लगे, बहुत ऐसा नहीं है कि आपने जो भी आपने नाउन देखा तो वही उसके आगे आर्टिकल लगा ही मिलेगा, ऐसा नहीं होता। <clears throat> जैसे कि आपका यहाँ पर दे रखा ऑप्शन डी के अंदर क्रॉस क्रॉस लगा हुआ है, इस क्रॉस का मतलब है कि भाई आर्टिकल आएगा नहीं, इसको भी पढ़ना पड़ता है। तो हम क्वेश्चन नंबर जो फिफ्थ है उसको पढ़ते हैं। यहाँ पे दिया कि Katchal is dash Iceland, Iceland. अब ये कोई पर्टिकुलर कोई आइसलैंड नहीं है तो हम दा का यूज़ नहीं करेंगे, और आर्टिकल आएगा पक्का आएगा, इसका मतलब कि हमें दा तो आएगा नहीं। दा तो तब लगता है जब कोई कोई एक ही चीज़ हो, कोई पर्टिकुलर किसी के बारे में बात कर रहे हो आप, बट यहाँ पे तो बताया नहीं कभी कचल इज़ द आइसलैंड, कोई निश्चित थोड़ी है। हाँ, कचल कैचल के आगे आप लगाते तो बहुत अलग थी। तो अब हमें हमारे पास ऑप्शन बचते हैं ए और एन। ए और एन का जो कॉन्सेप्ट है वो छोटी क्लासों में ये पढ़ाया जाता है कि अगर आपको वॉवल देखे, जैसे कि ए आई यू ई, ये पांच जो वॉवल्स हैं आपके, अगर ये देखे तो भाई आप एन लगा दीजिए, नहीं आए तो कॉन्सोनेंट आए तो ए लगा दीजिए। वो आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही रॉन्ग है। आपको ये पढ़ाना चाहिए या फिर ये सीखना चाहिए कि जहाँ पर भी आप ए एन का यूज़ कर रहे हैं, जो उसके बाद में जो स्पेलिंग है, जो वर्ड है, उसका जो उसकी जो वर्ड का जो प्रोनाउंसिएशन है, उसका जो स्टार्टिंग साउंड है वो आपका अगर वॉवल है तो आप वहाँ पर एन लगाइए, अगर नहीं है तो ए लगाइए। तो यहाँ पर अपने पढ़ते हैं आइसलैंड, आइसलैंड यानी कि आ से शुरू हो रहा है, आ यानी कि आपका वॉवल, तो हम इसका राइट आंसर कर देंगे एन आइसलैंड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। फिर आपका है question number six, he is European. अब देखिए अगर तो बंदा वो देखे, जैसे पहले देख रहे थे भी ई आ गया तो एन लगा देंगे तो गलत हो गया, क्योंकि पहली बात तो ये यूरोपियन नहीं है, ये यूरोपियन है, और you sound है वो आपका वोवल साउंड नहीं है, कॉन्सोनेंट साउंड है, यूरोपियन। तो एक बात तो क्लियर कि भाई एन तो आएगा नहीं, अब बचता है ए लगाएं, दा लगाएं या फिर कोई भी आर्टिकल ना लगाएं।
यहाँ पर क्या है कि जब अपनी पूरी कंट्री की कोई एक कॉन्टिनेंट की बात करते हैं तो वो पूरा ग्रुप को दिखाने के लिए आपको दा लगाना पड़ता है। तो वैसे तो वहाँ पर सॉरी अगर एक ही होता तो हम वहाँ पर दा लगाते, बट पूरे कॉन्टिनेंट के लिए अपने दा नहीं लगाते। जैसे अपने पे लगा लो, अपने ये नहीं बोलते कि भाई I am the Indian, ठीक है, इंडिया अलग एक कंट्री है। तो जब कॉन्टिनेंट की पूरे की बात आती है तो वहाँ पर आर्टिकल लगता है, ए और एन का यूज़ किया जाता है। अब ये ये नहीं बनेगा कि भाई ही इज़ एन यूरोपियन, ये गलत हो जाएगा। आपका जो सही आंसर है वो बनेगा ही इज़ ए यूरोपियन. अब यहाँ पे थोड़ी सी कन्फ्यूज़न क्रिएट होती है कि भाई अपने ये क्यों नहीं कहते कि I am a Indian, ये लगना चाहिए भाई I am an Indian. देखो इंडिया का कंट्री है, कंट्री के लिए आपका आर्टिकल कोई यूज़ नहीं होगा, ठीक है। बट ये जो यूरोपियन है, कोई यूरोप एक कंट्री नहीं है, यूरोपियन यानी कि पूरी वो सारे के सारे कंट्रीज़ को इसने काउंट कर लिया, इसलिए यहाँ पर जो आपका आर्टिकल आएगा वो ए और एन में से आएगा। और यहाँ पर ए एन का टॉपिक देखें तो यहाँ पे ए आएगा, क्योंकि आपका जो साउंड है वो कॉन्सोनेंट का साउंड है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन और eight, choose the correct opposite in gender for given words. ये आपको सिंपली uh, कुछ नहीं करना, आपको जेंडर बताना है। जेंडर यानी कि लिंग चेंज करना है, राजा रानी, माता पिता, बहन भाई, हिंदी के अंदर आप पढ़ते हो ना, वही है। तो ये तो बहुत ईजी है कि आपको स्पेलिंग देख, स्पेलिंग भी नहीं लिखनी पड़ेगी। अब मदर का दे रखा है, मदर का ईजी है, फादर होता है, ठीक है। बट कई बच्चों को ये नहीं समझाएगा कि भाई जेंडर करना क्या है, जेंडर ध्यान रखना लिंग चेंज करना है, वो आपका माता पिता वाला वो पंगा रहेगा, वहाँ पे वो चीज़ करनी है, ठीक है। तो मदर का फादर हो जाएगा। तो जो आपके नॉर्मल से ऐसा ही क्वेश्चन एट वाला भी है, अंकल, अंकल का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आंट हो जाएगा, ठीक है। ये तो बहुत ईजी सा टॉपिक है, बट हो सकता वहाँ पर वो आपको ये ना दे, आपको थोड़े से जो डिफरेंट टाइप के हैं, जैसे कि जो आपको कभी पढ़े लिए नहीं होते, जैसे काउ का बुल या ऑक्स का दे दिया, पीकॉक का दे दिया, ये जो थोड़े से बंदा पढ़ता नहीं है, छोड़ देता है कि भाई ये तो डिफ़िकल्ट है, इनको तो क्या याद करना, उनको आप थोड़ा सा ध्यान से ज़रूर देख के जाना, ठीक है। इसके बाद में चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन पर। Nine, the old lady was sitting in a wheelchair, hands were folded. देखिए इसका जो राइट आंसर है वो तो है सी, यानी कि हर हैंड। बट यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा कहाँ से है, हालांकि अपनी बुक में से है, अपना जो पहला चैप्टर है the best Christmas present in the world, उसमें से ये क्वेश्चन लिया गया है। बट किया कैसे है ये देखिए, इसने असल में ग्रामर का टॉपिक उठाया आपका प्रोनाउन वाला। प्रोनाउन के अंदर टॉपिक होता है आपका, प्रोनाउन भी होता है और एडजेक्टिव भी होता है, पॉजेसिव। पॉजेसिव यानी कि निजवाचक जो आपका विशेषण भी होता है, निजवाचक आपका सर्वनाम भी होता है, ठीक है। हम एडजेक्टिव को देखते हैं, जैसे कि निज यानी कि अधिकार, अधिकार यानी कि जो अपना खुद का है। अगर तो आई के लिए होता है तो हम कहते हैं कि भाई आई यानी कि माई, आई का तो माई होता है, यू का योर होता है, दे का देर होता है, और ही का हिज होता है, शी का हर होता है। यहाँ पर क्या है कि the old lady was sitting in wheel chair, कि जो बूढ़ी और वो थी जिसका नेम तो अपने को पता ही है, मिसिज कॉनी मैकपर्सन, वो चेयर पर बैठी हुई थी। <coughs> सॉरी, हैंड्स वर फोल्डेड, उसके हाथ क्या थे, फोल्ड किए हुए थे। किसके हाथ हुई, तो वो तो एक लेडी है, लेडी यानी कि शी, शी के लिए जो पॉजिटिव केस आता है वो आता है हर, इसलिए जो आपका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हर हैंड्स, कि उसके या फिर उसके लिए अपने हाथ, ओल्ड लेडी चेयर पर बैठी हुई थी, अपने हाथ उसने फोल्ड कर रखे थे। अपने हाथ यानी कि वो लेडी के लिए अपने बन गया हिंदी के लिए, बट वहाँ पर आपका हर ही आएगा, देयर नहीं आएगा, देयर ज़्यादा के लिए आता है। अगर यहाँ पे दे होता तो देयर लगाते, अपने बोलते हैं ना कि देयर फादर यानी कि उनके पिता, देयर होम उनका घर। हिज होता अगर लड़का होता जैसे कि his father, his school, his home. My अगर आई आता तो माई लगाते कि my, my school, my hands, my duty, my public, जो भी है ना। बट यहाँ पर लेडी की बात करी जा रही है, लेडी यानी कि शी, शी यानी कि इसका जो पॉजिटिव केस होता है एडजेक्टिव के अंदर वो बनेगा आपका हर। Uh, अब आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर जो टेन दे रखा है, my name is Nisha and I dash am in eighth class. अब ये तो आई थिंक कोई भी कर देगा, क्योंकि एम किसके लिए आता है, देखो एम है ना, एम से पहले हमें पता कि आई आता है, तो हम लगा देंगे I am in eighth class. But समझने वाली बात ये है कि यहाँ पे टॉपिक थोड़ा डीपली भी है कि हमें यहाँ पर एक सब्जेक्ट चाहिए, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब दे रखी है, एम आपकी हेल्पिंग वर्ब होती है। हेल्पिंग वर्ब से हम ऑलरेडी एक सब्जेक्ट का यूज़ करते हैं, और सब्जेक्ट आपका या तो कोई नाउन हो सकता है या फिर प्रोनाउन हो सकता है। तो पहले देखिए यहाँ पे जो दे रखा है नाउन और प्रोनाउन दे रखा है, ठीक है। तो जो हर है, हर तो आपका ठीक है कि आप कहोगे कि सर होता तो प्रोनाउन ही है, बट प्रोनाउन के अंदर जो आपका पर्सनल प्रोनाउन होता है, पर्सनल प्रोनाउन आप पढ़ते हो I, you, they, we, he, she, it, ये आपके सारे के सारे सब्जेक्टिव केस है, यानी कि जब एज ए सब्जेक्ट यूज़ करना है तो आप आई लगाओगे, और इन्हीं के ऑब्जेक्टिव केस होते हैं, जैसे आई का मी, यू का यू होगा, दे का देम होगा, वी का अस हो जाएगा, ही का हिम हो जाएगा, शी का हर हो जाएगा। तो इस एंगल से आप देखोगे तो हमें यहाँ पे क्या चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए। जो आपका हर है ये तो आपका ऑब्जेक्टिव है, तो ये तो नहीं आएगा। अब बचता है भाई आई, शी और दे। आप इनको देख सकते हैं कि आगे हेल्पिंग वर्ब कौन सी है। हेल्पिंग वर्ब आपकी एम है, अगर एम है तो आई के साथ में एम आता है, शी आता अगर यहाँ पे इज होता कि शी इज, दे आता अगर यहाँ पे आर होता कि दे आर. तो राइट आंसर जो आपका रहेगा वो रहेगा बी, यानी कि I am. My name is Nisha and I am in eighth class.
ओके, हम देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर जो आपका है इलेवन। ओके, क्वेश्चन नंबर जो आपका इलेवन है, यहाँ पर आपको मिक्स कर दिया, उसने प्रेपोजिशन भी दे रखी है, टेंसेस के रूल भी दे रखे हैं और मॉडल भी दे रखे हैं। तो बात करते हैं पहले फर्स्ट की, Radha is putting her books dash bag. इसका जो राइट आंसर है वो तो रहेगा इन। अब यहाँ पे प्रेपोजिशन है वो काफ़ी ज़्यादा इनके रूल्स थे, हम यहाँ पे दो ही दिन को समझ लेते हैं। फोर, फोर होता है के लिए, हालांकि प्रेपोजिशन की कोई शुद्ध हिंदी नहीं होती, हमने पढ़ा हुआ है, हिंदी के आधार पे आप इसका आंसर टिक मार्क नहीं कर सकते, पर ठीक है यहाँ पे आप इसको लगा सकते हो इस, इस आंसर को सॉल्व करने के लिए। Radha is putting her books in the bag, कि अपनी किताबें बैग में रख रही है, ना कि बैग के लिए रख रही है। आगे the cat is sitting dash tree, ये टॉपिक अंडर और टू। अंडर यानी कि नीचे होता है, किसी चीज़ के नीचे होना, नीचे भी ऐसे होना कि भाई आप उसको टच ना कर रहे हो, जैसे कि कोई बंदा पेड़ के नीचे बैठा तो ऐसे नहीं है कि वो पेड़ की टहनियों को टच कर रहा है, ठीक है। मेज के नीचे बिल्ली बैठी तो ऐसा नहीं है कि उसकी जो बैक है वो ऊपर जो पीठ है उसकी मेज से लग रही है, नहीं, बट मेज, मेज के नीचे बैठी है, तो उसके लिए आपका ऑप्शन नंबर जो सही हो जाएगा वो अंडर हो जाएगा। The cat is sitting under the tree, कि पेड़ के नीचे बैठी है। यहाँ पे टेबल भी हो सकता है, चेयर भी हो सकता है, यहाँ पे वो कैट के बजाय कोई और चीज़ दे देगा अगर उसको आंसर चेंज यही क्वेश्चन डालना हुआ तो। तो अंडर का मीनिंग याद रखना, के नीचे, किसी चीज़ के नीचे होना। आगे आपका जो दो क्वेश्चन है, थर्ड और फोर्थ, ये रिलेटेड है आपके टेंस से। <clears throat> पहला है we dash a novel nowadays. देखो दोनों ही ऑप्शन आपको सही लगेंगे, रीड भी सही लग रहा है और आर रीडिंग भी सही लग रहा है, क्योंकि दोनों ही दोनों प्रेजेंट के अंदर आते हैं। रीड आपका प्रेजेंट सिंपल के अंदर आता है और आर रीडिंग आपका प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस के अंदर आता है। तो हमें एक आ, सही चूज करना है। तो <clears throat> जो आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन है उसके अंदर एक लाइन दे रखी है लास्ट के अंदर, now a days. Now a days यानी कि इन दिनों, यानी कि अभी अभी वो ये काम आ, कर रहे हैं। तो नाउ ए डेज एक आपका कीवर्ड होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के अंदर, कि अगर आपको प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस चूज़ करना है तो वहाँ पे आपको कुछ कीवर्ड मिलेंगे, जैसे कि नाउ ए डेज या फिर नाउ या फिर just now, sorry just now तो आपका प्रेजेंट परफेक्ट में चला जाएगा। नाउ और nowadays, at the moment आप ये भी कह सकते हो, इन these day भी, इन these days भी हो सकता है कि इन दिनों। तो वहाँ पर जो आपका फिल द ब्लैंक भरना होता है टेंस का, वो होता है आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। तो हम यहाँ पे आंसर सही करेंगे आर रीडिंग, यानी कि we are reading a novel nowadays. Read नहीं लगाएंगे क्योंकि ये प्रेजेंट सिंपल है, इसके कुछ अलग कीवर्ड्स हैं आपकी बुक में दिए हुए होंगे, वहाँ से पढ़ लेना कि प्रेजेंट के कुछ मैं बता देता हूँ, जैसे कि ऑलवेज, डेली, ऑफन, सेल्डम, रेयरली, ये कुछ कीवर्ड्स जिनको आप एडवर्ब भी बोल देते हो। ये एडवर्ब के जरिए आपका आंसर सही किया जाता है। ये टेंस के अंदर अपने आपके टीचर ने पढ़ाया होगा, समझाया होगा, वहाँ से थोड़ा देख लेना। आगे है the sun in the east. अब यहाँ पे राइज, राइजेज और रोज, अब ये दोनों सही लग रहे हैं क्योंकि एक सेकंड फॉर्म है, एक फर्स्ट फॉर्म है, बट हमें वो चूज़ करना है, टेंस के अकॉर्डिंग चूज़ करना है। असल में <clears throat> जो है कि भाई the sun in the east, ये आपका एक यूनिवर्सल फैक्ट है, यानी कि ये चीज़ हमेशा होती है, हैप्चुअल चीज़ है। तो टेंस जब पढ़ते हैं तो वहाँ पढ़ाया जाता है कि जितने भी आपके साइंटिफिक फैक्ट्स हैं या फिर यूनिवर्सल ट्रुथ हैं, वो सारे के सारे आपके प्रेजेंट सिंपल के अंदर आते हैं। तो प्रेजेंट सिंपल में फर्स्ट फॉर्म आती है और यहाँ पे सन यानी कि सिंगुलर है तो आपका फर्स्ट फॉर्म के साथ में एस लगा होना चाहिए जो यहाँ पे दे रखा है, यानी कि आपका ऑप्शन सी हो जाएगा rises, the sun rises in the east. इसके बाद में नंबर फाइव जो कि आपका मॉडल से है। मॉडल यहाँ पे दो दे रखे हैं, कैन और मस्ट। कैन पावर को शो करता है, हिंदी के अंदर आप मीनिंग निकाल सकते हो सकता, जैसे कि मैं ये कर सकता हूँ, जा सकता हूँ, पढ़ सकता हूँ। कैपेसिटी को, कैपेबिलिटी को, पावर को शो करता है आपका कैन। एक दे रखा है मस्ट। मस्ट का मीनिंग पक्का भी होता है, बट जब कोई आपको ऑब्लिगेशन दी गई हो, कोई ड्यूटी दी गई हो, नैतिकता दी गई हो, यानी कि आपको वो काम करना चाहिए, तब आप मस्ट का यूज़ करते हो। शुड भी होता है, बट ऐसा ऑप्शन कभी दिया नहीं जाता कि भाई आपको शुड भी दे दे और मस्ट भी दे दे, वो दोनों में से कोई एक चीज़ देता है। तो यहाँ पर अपने पास मस्ट है, तो हम अब इधर हिंदी बनाएंगे, इधर वाले क्वेश्चन को पढ़ेंगे कि वो क्या कह रहा है। वो कह रहा है कि we dash follow the traffic rules. अगर हम कैन को रख दे तो हमारी पावर शो हो जाएगी कि भाई हम ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कर सकते हैं, कर सकते हैं। कोई ट्रैफिक, ये कोई कोई आपकी पावर नहीं शो हो रही, कोई कैपेसिटी कैपेबिलिटी नहीं शो हो रही, तो मस्ट को लगा के देखते हैं कि we must follow the traffic rules. हाँ, ये अपनी एक ड्यूटी को शो कर रहा है कि भाई हमें ट्रैफिक रूल्स की पालना करनी चाहिए, इसलिए हमारा जो बढ़िया वाला जो आंसर है वो रहेगा मस्ट। इसके बाद में आपका question number twelve, write the missing letters in following words. इसके लिए आपको वही स्पेलिंग्स आनी चाहिए जितनी ज़्यादा से ज़्यादा। जब आप चैप्टर क्लास के अंदर पढ़ा करते तो चैप्टर को ध्यान से देखा करो टीचर क्या बोल रहा है। तो स्पेलिंग अगर, अगर आप इंग्लिश लिखते हो, बोलते हो, पढ़ते हो तो ही जाकर सही हो सकती है। तो इसका तो कोई ट्रिक है भी नहीं, कोई ग्रामेटिकली भी कुछ चीज़ नहीं है। जितना ज़्यादा आप इंग्लिश बोलते हो, स्पीकिंग करते हो, रीडिंग करते हो, राइटिंग करते हो, इस ये चीज़ उस पर डिपेंड करती है। यहाँ पे दिया है रिकॉर्ड, तो रिकॉर्ड के वर्ड में ओ लगा दोगे। टंग की स्पेलिंग है, टंग यानी कि जीभ, तो यू लगा दोगे। आगे डायरी, डायरी के लिए आई लगा दोगे। तो सिंपली इसके तो आंसर मैंने बता दिए, रिकॉर्ड की स्पेलिंग है, टंग की स्पेलिंग है और डायरी की है। इसके बाद में आपका है कि write an opposite for the given words, यानी कि आपको अपोजिट वर्ड बताने हैं। अपोजिट यानी कि आपको विलोम शब्द बताने हैं, जैसे कि दिन का रात, अब काला, सफ़ेद वाइट या सफ़ेद का काला है ना, ये वाले, अच्छा बुरा दुखी खुश, ये वाले, ये हिंदी के अंदर होते हैं। हिंदी में इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको ये टॉपिक कईयों को क्लियर हो जाए भी करना क्या है इसके अंदर। कई बच्चों की ये प्रॉब्लम रहेगी कि भाई इसमें करना क्या है, ये चीज़ समझ में नहीं आती भी करना क्या है, उनको आते हैं कोई बता दे तो। तो बेटा ये जो आपका होता है ना कि भाई अपोजिट, अपोजिट यानी कि उल्टा, उल्टा यानी कि उसका विलोम, ठीक है। इसके लिए आपको ये आपका वोकेबलरी सेक्शन है, इनको याद करना पड़ेगा। आपको जितने ज़्यादा अपोजिट याद हो पाएंगे उतना ही आपके लिए बेटर हो पाएगा। जैसे कि पहला आपको दे रखा है एम्प्टी, एम्प्टी यानी कि खाली, इसका फुल कर दो, फुल यानी कि भरा हुआ। आगे है एबल, तो एबल का रहेगा अनेबल, यानी कि U N A B E L E, unable. फिर आपका क्लीन, क्लीन का आप डर्टी कर सकते हो, अनक्लीन भी कर सकते हो, बढ़िया रहेगा कि आप इसका क्लीन का डर्टी कर दो, डर्टी यानी कि गंदा, तो हिंदी के अंदर यानी कि खाली, भरा हुआ, अ, सक्षम, असक्षम, क्लीन यानी कि साफ सुथरा और गंदा, स्वच्छ यानी कि अस्वच्छ आपका ये वाला बन जाएगा। तो इसके लिए आपको वोकेबलरी यानी कि आपकी जो वोकेबलरी सेक्शन के अंदर दे रखे हैं उनको पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद में जो आपका टॉपिक है, जो आपका क्वेश्चन है वो आपका नंबर 14। देखिए क्या है ना कि आपके ग्रामर को दो सेक्शन में डिवाइड किया जाता है। एक वोकेबलरी सेक्शन होता है, जैसे आपका नंबर हो गया, ठीक है, अपोजिट हो गया, जेंडर हो गया, इनको क्या आपको लर्न करना पड़ता है, याद ही करना पड़ता है, क्योंकि स्पेलिंग से इनको याद करे बगैर काम नहीं चलता। एक आपका ग्रामर वाले होता है सेक्शन जिसके अंदर आपको ग्रामर को समझना पड़ता है, जैसे कि यहाँ पर दे रखा अभी rearrange the word in make a meaningful sentence. यहाँ पे कुछ आपको लेटर्स दिए जाएंगे, इनको आपको सही करके लिखना ताकि एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए। अब इसके लिए थोड़ा आपको डीप में पढ़ना पड़ेगा। सिंपल सेंटेंस का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए कि पहले आपका सब्जेक्ट आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब आती है, फिर मेन वर्ब आती है, फिर ऑब्जेक्ट, फिर एटसेट्रा जो भी वर्ड्स हैं वो आ जाते हैं। नेगेटिव में आपका नॉट कहाँ पे लगता है, फॉर्मूला बता देता हूँ। वैसे क्लास के अंदर तो मैंने पढ़ा रखा है, सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, फिर नोट, फिर मेन वर्ब, फिर आपके ऑब्जेक्ट है तो नहीं है तो भी, मतलब कि सिंपली ये स्टार्टिंग ये रहेगी। फिर आपका अगर इंटेरोगेटिव है, दो प्रकार के होते हैं, एक हेल्पिंग वर्ब वाला, एक डब्ल्यू एच फैमिली वाला। तो पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर आपकी मेन वर्ब रहेगी। नॉट में सब्जेक्ट के बाद में नॉट लग जाएगा। डब्ल्यू एच में आगे आगे डब्ल्यू एच वर्ड आ जाते हैं, तो पीछे साइन ऑफ इंटेरोगेटिव भी लगाना होता है, और जो सिंपल जो नेगेटिव है उसके पीछे आप फुल स्टॉप जरूर लगा के आना। फर्स्ट लेटर ऑलवेज कैपिटल होता है, उसका ध्यान रखना, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे देखते हैं capital Jaipur of Rajasthan is the, तो कैपिटल हमें सबसे पहले पता चल रहा है कि भाई देखो कोई डब्ल्यू एच फैमिली नहीं है, कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है, तो ये आपका सेंटेंस इंटेरोगेटिव तो नहीं है। तो बचता है कि भाई सिंपल है या फिर नेगेटिव है। देखो कहीं पे नॉट दिख रहा है, नेवर, कोई ऐसा वर्ड जो आपके नोट को शो करे नहीं है, यानी कि सेंटेंस आपका सिंपल है। वहाँ पे आपको ईजी देगा, ज़्यादा टफ वो देगा नहीं।
तो हमें सिंपल सेंटेंस बनाना है। सिंपल सेंटेंस के लिए हमें चाहिए सबसे पहले सब्जेक्ट। सब्जेक्ट आपकी एक नाउन या फिर कोई प्रोनाउन हो सकता है। तो देखो capital Jaipur of Rajasthan is the, हमें देख के कैपिटल भी लग रहा है, कैपिटल राजधानी होती है जयपुर, बट ये तो अपनी लाइन सुनी हुई है कि हम कह देंगे कि Jaipur is the capital of Rajasthan. तो इसका जो सही बन जाएगा वो बनेगा जयपुर इज, इज आपकी हेल्पिंग वर्ब आ गई, Jaipur is the, the capital of Rajasthan. इसका राइट आंसर ये बन गया। इसके बाद में आपका है, अ, over is class teacher mister Sharma. इस, ये भी आपका देखो नेगेटिव नहीं है, इंटरोगेटिव नहीं है, सिंपल सेंटेंस बनाना है तो रख दीजिए सब्जेक्ट, यानी कि, अ, mister Sharma is our class teacher. आप ये भी कह सकते हो कि our class teacher is mister Sharma, ये भी सही बनेगा, गलत नहीं होगा। Our class teacher is mister Sharma, ये भी सही है, और mister Sharma is our class teacher, ये दोनों ही सही हैं, गलत नहीं है, ठीक है। कई बार हम रट्टा रट्टा या तुक्का लगा के, रट्टा लगा के चले जाते हैं इसका तो यही बनेगा, नहीं, ग्रामर पड़ी हुई है, आप इसको ऐसे बना सकते हैं। ओके, अब जो नंबर 15 है वो भी आपका वोकेबलरी सेक्शन से है, वन वर्ड, अगर आपको याद होंगे तो ही लिख पाओगे इसको, अ, कोई समझने वाली बात तो इसके अंदर है नहीं, कोई रूल तो है नहीं। आपको एक लाइन दी जाएगी, उसके लिए आपको वन वर्ड यूज़ करना है। जैसे कि यहाँ पे दे रखा है a person who makes wooden things, एक बंदा जो लकड़ी की चीज़ें बनाता है, स्पेलिंग सी से शुरू होगी, कारपेंटर। अगर आपको नहीं पता तो फिर यहाँ पे आप गलती कर दोगे। तो जितने भी आपके थोड़े से हाईलाइटेड जो फेमस से जो आपके वन वर्ड हैं उनको आप ज़रूर पढ़िए। फिर आपका है समवन हु फ्लाइज एरोप्लेन, जो एरोप्लेन को उड़ाता है, पी से यानी कि पायलट। अब इनकी स्पेलिंग भी आपको आनी चाहिए और ये पता होना चाहिए भाई, अ, इसका वन वर्ड क्या है, तो ही आप इसको कर पाओगे। फिर आगे आपका नंबर 6 है match the following sentence according to the time of event. ये क्या होता है कि आपको एक कहानी जो कि आपको सुनी हुई होती है लगभग, जैसे वो लॉयन एंड माउस वर्ड दे सकता है, टेलर वर्ड दे सकता है, ए बियर टू फ्रेंड ये दे सकता है, लेकिन जो नॉर्मल सी कहानी वो आपको यहाँ पे दी हुई होगी। उसके जो सेंटेंस होंगे वो ऊपर नीचे किए होंगे, जैसे कि यहाँ पे दे रखा है, ये दे रखा है अभी वो, अ, क्लेवर फॉक्स वाल दे रखी है। हिंदी के अंदर, हिंदी के अंदर आपने सुना होगा कि वो एक लोमड़ी कौए की तारीफ़ करती है कि जो रोटी लेके बैठा है कि तो बहुत अच्छा गाता है, कौवा उसकी बातों में आ जाता है, गाना गाने लग जाता है, रोटी उसके मुंह से गिर जाती है, लोमड़ी उठा के वहाँ से चली जाती है। बट अब यहाँ पे पढ़ोगे तो पहली पहली लाइन क्या है कि one day the crow got a piece of wood, कि एक दिन कोए को, अ, <clears throat> सॉरी, एक दिन कोए को रोटी का टुकड़ा मिला।
फिर है कि भाई four wanted to get the piece of bread, रोटी के टुकड़े को पाने के लिए। Crow became happy and sung, कौवा खुश हो गया और गाने लगा। तो ये कोई लाइन थोड़ी बन गई, तो ऊपर नीचे कर रखा है। इसका जो सही सिक्वेंस बनेगा, आप सबसे पहले आप नंबर जो फाइव है इसको लगाओगे, अब ये कहानी बन जाएगी। Once there was a crow, एक बार क्रो था। नंबर फाइव वाला पहले लिख देना, पूरा लिखना होगा वहाँ पर, ऐसे नहीं है कि आपने नंबर लगा के छोड़ दिया भी फाइव वाला पहले आएगा, नहीं, फाइव नंबर लगाकर उसके आगे वाली लाइन भी सेंटेंस भी लिखना होगा। फिर आपका आएगा पहले वाला कि one day the crow got a piece of bread. फिर आपका जाएगा आ, आपका जाएगा फोर वाला, हाँ, four the told crow to sing a song for wanted to get piece of bread, यानी कि आपकी जो लोमड़ी थी वो कोई को कहती है गाना गाने के लिए ताकि वो ब्रेड और पीस उसको मिल सके। फिर आपका थर्ड वाला आ जाएगा कि crow became happy and sang, कि कोई ने गाना गाया, खुश हुआ और गाना गाया। हालांकि पूरी कहानी यहाँ पर नहीं दी हुई है, तो सेंटेंस को अकॉर्डिंग टू टाइम इवेंट आपको सेलेक्ट सेलेक्ट करके दोबारा लिखना होगा। कोई भी कहानी हो सकती है, तो कहानी आपको वैसे ही पढ़नी पड़ेगी क्योंकि आपके वहाँ पे कोई ना कोई स्टोरी भी आएगी, तो ये आपके लिए ईजी रहेगा करना इसको। फिर आपका जो नंबर सेवनटीन है, अब बुक में से आ गए, बुक में से कोई ना कोई आपको पैराग्राफ देगा। ये करने के लिए आपको सारे के सारे जो चैप्टर आपके सिलेबस में दिए हुए हैं उनकी हिंदी आपको आनी चाहिए, लाइन टू लाइन आनी चाहिए, वरना पजल हो जाओगे। तो ये तो आपका बिपिन चौधरी वाले में से दे रखा है, जिसकी वो याददाश्त चली जाती है। डायरेक्ट मैं इसके आंसर पर ही आऊँगा, पैराग्राफ को नहीं पढ़ूंगा, ठीक है। अब where did Bipin Babu go on every Monday, but एक चीज़ ध्यान रखना, ये जो नंबर आपके दो नंबर का क्वेश्चन है, सिंपली आप लिखोगे कि भाई Bipin Babu went to new market, या फिर अकेला लिख दिया न्यू मार्केट, तो हो सकता है आपके थोड़े से नंबर कम आए। ग्रामेटिकली आंसर को सही कर कर और थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिखने की ज़रूर कोशिश करना आप वहाँ पर। जैसे कि इसका आंसर बन जाएगा कि where did Bipin Babu go on every Monday, हर सोमवार को बिपिन बाबू कहाँ जाता था, इसका आंसर पहली लाइन के अंदर पड़ा हुआ है। Every Monday on his way back from work Bipin Chaudhary would drop in at Kalicharan, Kalicharan new market to buy books. Same question आपका दूसरा है, वो कह रहा है कि भाई why did Bipin Babu go in a new market, कि न्यू मार्केट क्यों जाया करता था। कहानी पड़ी हुई है, वो किताबें खरीदने के लिए, और कहानियाँ भी किताबें खरीदने के लिए, सॉरी किताबें खरीदने के लिए वहाँ पर जाया करता था। और किताबें भी कौन सी, आगे आप लाइन पढ़ोगे फर्स्ट वाली तो पूरा आंसर यहाँ पे पड़ा हुआ है सेकंड लाइन के अंदर। At Kalicharan in new market to buy books, crime stories, ghost stories and thrillers, ये तीन प्रकार की कहानियाँ की किताबें किताबें खरीदने के लिए वो वहाँ पर जाया करता था। ये आपका आंसर रह जाएगा। आंसर लिखोगे वाई वाले का बिकॉज लगा कर लिखना, जैसे कि Bipin Babu went to new market because He wanted to purchase some books related to crime stories, ghost stories and thrillers. तो ये आपका बढ़िया वाला आंसर हो जाएगा। इसके बाद में नंबर थर्ड क्वेश्चन है कि was Bipin Babu a good mixer. Mixer यानी कि लोगों से मिलने वाला, कि क्या वो लोगों से ज़्यादा मिलता जुलता था? नहीं। पहले तो आप लिखोगे no, Bipin Babu was not a good mixer. फिर आपको इसका रीज़न देना पड़ेगा क्योंकि आंसर आपका दो नंबर कैरी करेगा, अकेला येस नो लिखने से काम नहीं चलेगा। तो पूरा आप ऊपर पैराग्राफ पढ़ोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है, आप लिख सकते हो कि he was not good mixer because he used to live alone and he had only few friends and he did not like to spend time in idle chat two days. यानी कि वो ज़्यादा फ्रेंड नहीं थे, उसको ज़्यादा फालतू की बातें करना लोगों से पसंद नहीं था, वो परिवार में भी अकेले रहते, कोई फैमिली उसकी थी नहीं, इसलिए हम कह सकते हैं कि so that's why Bipin Babu was not good mixer. फिर जाकर आपको वो दो नंबर देगा, अकेला येस नो से नहीं आएंगे। इसके बाद में इसी पैराग्राफ में से वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपके MCQs related, which type of books Bipin Babu not like. Question ध्यान से पढ़ लेना कि किस प्रकार की किताबें बिपिन बाबू पसंद नहीं करता था। तो यहाँ पे तीन प्रकार की किताबें दे रखी हैं जो कि आपके पैराग्राफ में थी, जैसे कि crime stories yes, ghost stories yes, option C love stories ये नहीं थी, तो ऑप्शन तो आपका सी हो जाएगा। Bipin Babu did not like love stories, he used to like only three type of books like, uh, crime stories, ghost stories and thrillers. तो ये आपका आंसर सी रहेगा। अब इसके लिए आपको बुक की हिंदी, चैप्टर की हिंदी आएगी तो आप इजीली कर लोगे, वरना थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको पैराग्राफ में से आंसर पक्का मिल जाएंगे। अ, चलते हैं आगे। फिर ये उसी पैसेज के आधार पर ग्रामेटिकली कोई क्वेश्चन पूछ लिया इसने। Tick opposite word of enemy. Enemy, enemy का आपको अपोजिट बताना भी, अपोजिट क्या होता है, ये आपका वोकेबलरी सेक्शन फिर से आ गया। अपोजिट वर्ड पढ़ोगे तो आपको बहुत जगह पे काम आएंगे। तो हमें इसका पता है कि भाई एनिमी का तो एनिमी यानी कि दुश्मन, दुश्मन का opposite friend, option number A. Chat नहीं होगा, चैट बातें करना होता है, स्पेंडिंग खर्च करना होता है, वर्क काम होता है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब आपको ट्रू फॉल्स बतानी है उसी पैसेज के आधार पर जो ऊपर दिया गया था। तो यहाँ पर है कि बिपिन बाबू लिव्ड अलोन, भाई बिपिन बाबू अकेला रहता था, बिल्कुल सही है, हम लिखेंगे ट्रू। पूरा टी टी लिख के मत छोड़ना अकेला, कई बार बच्चों की आदत होती है भाई टी लिख दिया फिर लिख दिया, बेटा पूरा लिखना, ट्रू का पूरा स्पेलिंग बढ़िया पड़ी हुई है वहाँ से देख के लिखना। फिर आपका Bipin Babu had few friends, Bipin Babu के थोड़े से फ्रेंड थे, हाँ थे, बिल्कुल थे, इसका भी ट्रू है क्योंकि हमने चैप्टर पढ़ा हुआ है, वो कॉल भी करता है पूछने के लिए भाई मैं पागल तो नहीं हो गया कहीं पे, ठीक है।
फिर आपका जो 18 नंबर क्वेश्चन है ये आपका आपकी पोइमों से लिया गया है। एक स्टेंजा आपको देगा, स्टेंजा यानी कि पोइम, ठीक है, उसके आधार पर वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा। यहाँ पर अपने कोई यंग क्रिकेट वाला दे रखा है, वही जो जब मौसम बढ़िया थे नाचता है, बाद में इसको खाने को कुछ मिलता नहीं, चींटियों से मांगने के लिए जाता है। वो कहता है कि भाई साहब ना उधार देते हैं ना उधार लेते हैं, ठीक है, तब तू बड़ा गाने गुने गा रहा था, आज जाके डांस कर ले। तो डिस्को डांस उसको अच्छे से करवा दिया, ठीक है। तो इसके क्वेश्चन देखते हैं, सीधा क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो ये ऐसे करते हैं, मैं इसको पोइम आपको थोड़ा पढ़ाई देता हूँ, ये आपको पोइम रिवाइज हो जाएगी। A silly young cricket accustomed to sing, एक सिली यंग क्रिकेट जो कि अकस्टम था, अकस्टम यानी कि हैबिचुअल था, उसकी आदत थी क्या करने की, गाने की। Through the warm sunny months of gay summer and spring, जब गर्मियों के स्प्रिंग के धूप वाले दिन थे, गर्म दिन थे, तब यानी कि तब वो गाने गाता था। Began to complain when he found at that at home, जब उसने कंप्लेन शुरू कर दी, कंप्लेन शिकायतें शुरू कर दी, कब शुरू कर दी? At home his cupboard was empty and and winter was came, कि जब उसके कपबोर्ड्स, अलमारी वगैरह, बर्तन सारे खाली हो गए, घर से खाना पानी बंद हो गया, मुख खत्म हो गया भाई, मतलब कमाया नहीं, स्टोरेज नहीं किया उसने। तो एक लाइन देखो यहाँ पे, विंटर वॉज केम यानी कि सर्दियाँ आ गई, सर्दियाँ आ गई, सर्दियाँ आ गई और बर्तन खाली, भांडे खाली, खाने को कुछ है नहीं। तो शिकायतें करेगा कि अब कहाँ लेके आऊँ, मैं क्या करूँ, मेरा क्या होगा, वो होगा, फलाना होगा, ढिमकाना होगा। जैसे अब पहले तो आप पढ़े नहीं, कई लोग जो आप में से वीडियो देख रहे हैं <clears throat> पहले तो पढ़ाई नहीं की होगी, अब पेपर आ गए तो कहते होंगे यार क्या करें, अब क्या करें। सेम भाई आप क्रिकेट की कैटेगरी में आओगे अगर आपने पहले डांस किए हैं, गाने गाए हैं, ठीक है, और जिन्होंने तब टाइम बढ़िया स्पेंड किया, पढ़ाई की है, उनके लिए बढ़िया है, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, आगे देखो, not a crumb to be found, crumb यानी कि एक छोटा सा टुकड़ा, पीस ऑफ ब्रेड, एक तिनका तक नहीं मिला। On the snow covered ground, तो ग्राउंड पे तो बर्फ पड़ी हुई है, सर्दियाँ आ चुकी हैं। Not a flower could be see, could he see, ना कोई फूल पत्तियाँ दिख रही है कि जाके उसको खा ले। Not a leaf on the tree, पेड़ों पर कोई पत्ती भी नहीं है, पत्तियाँ झड़ गई भाई बर्फ से। Oh what will be became say the cricket of me, तो क्रिकेट ने कहा कि भाई साहब अब मेरा क्या होगा, अब तेरा क्या होगा कालिया, होना क्या है बेटा, पहले तो कुछ किया नहीं, अब भूखा मरेगा और क्या करेगा। पूरी पोइम आगे पढ़ेंगे तो चींटियों के पास जाएगा, उनसे हेल्प मांगेगा, चींटियाँ कहेंगी not borrower and not lend over, ना देते हैं ना लेते हैं। भाई साहब पहले गाने गाते थे, अब जाके डांस कर लो। अब क्वेश्चन देखिए, Who was accustomed to sing, accustom यानी कि गाने की आदत किसको थी? इजी का आंसर लिख दोगे, the young silly was accustomed to sing, his habit was singing. And when, वो भी आप लिख देना कि भाई कब थी। When did cricket begin to complain, cricket ने शिकायतें शुरू कब कर दी? When he found that all cupboards was empty at home and winter was came. जब सर्दियां आ गई, घर के बर्तन खाली हैं, तब शिकायतें शुरू कर दी। देखिए ढाई ढाई नंबर के हैं भाई साहब, थोड़ा सा आपको ग्रामर का यूज़ करते हुए अच्छे से बनाकर थोड़े से लेंथी क्वेश्चन लिखने पड़ेंगे। जैसे कि पहला भी गाने का आदत किसको थी, कहीं लिखेंगे young cricket cell, young cricket, young silly cricket, तो ठीक है, हो सकता है कि ज़मीर आपको नंबर दे दे, बट मेरे अकॉर्डिंग सही नहीं है। आपको पूरा लिखना पड़ेगा कि उसके बाद नाम के वो, अ, young cricket was accustomed to sing, he was very silly, और वो कब गाता था, क्यों गाता था, ये आपको लिखना पड़ेगा। दूसरा है कि भाई उसने शिकायतें कब शुरू कर दी, सिंपल तो ये है कि भाई जब बर्तन खाली हो गए, सर्दियाँ आ गई, बट ऐसे नहीं है, आपको बताना पड़ेगा कि उसने शिकायतें शुरू कब कर दी और क्यों कर दी और क्या हुआ था। उसको गाने की आदत थी, तब उसने he did not save anything for future, so that's why when winters came and he found that all cupboards was empty at his home, that time he started complaining. तो पूरा लिखना पड़ेगा इसके लिए। <clears throat> वीडियो 40 मिनट की हो चुकी है, चलो फर्स्ट फर्स्ट खींचते थोड़ा सा, वरना आप कहोगे वीडियो बहुत लेंथी हो गई, बट कोई बात नहीं, आ, पूरे का पूरा आपका सारा कुछ समराइज़ हो रहा है एक प्रकार से, तो इसलिए, आ, बाकियों को भी शेयर कर देना, आपको अच्छा लगे तो कर देना भाई साहब, वरना आपकी मर्जी है। <clears throat> सॉरी, आगे भाई द ज-, फिर इसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन है, the young cricket was, young cricket कैसा था? ब्रेव बहादुर था, अरे कहाँ बहादुर था यार वो, हम्म, फिर क्लेवर चालाक था, अरे नहीं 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 चालाक भी नहीं था। सिली था क्या? हाँ आलसी था, पक्का ही आलसी था, बढ़िया, वो एकदम से पूरा पक्के वाला सिली था। लिखा भी हुआ है young, young the young silly cricket. Honest ईमानदार था, ईमानदारी वाली बात तो कोई वहीं पे है ही नहीं। तो इनके मीनिंग जरूर रखना भी, ब्रेव क्या होता है, क्लेवर क्या होता है, ऑनेस्ट क्या होता है, सिली क्या होता है, काम आते हैं ग्रामर के अंदर। The ground was covered with, ground किससे कवर किया हुआ था? फ्लावर से, फूलों से। अरे फू-, फूलों से भरा होता, फूल खा लेता वो, वो तो था ही नहीं। स्नो से, हाँ स्नो से ढका हुआ था, बर्फ पड़ी हुई थी भाई पूरी एकदम चिट्टी। आगे वाटर, पानी से, नहीं नहीं पानी तो नहीं था। मड, कीचड़ से, कीचड़ के कीचड़ ये भी थोड़ा देख लेना, कीचड़ होता है वैसे तो, मिट्टी से नहीं, मिट्टी होती तो मिट्टी के ऊपर कोई ना कोई खाने को मिल जाता। तो राइट आंसर तो आपका स्नो रहेगा। फिर आपका ट्रू फॉल्स बताने हैं, वही आपके फिर से ट्रू फॉल्स आगे। द कपबोर्ड वॉज एम्प्टी, अलमारी उसकी खाली थी, हाँ बिल्कुल खाली थी, बिल्कुल साफ। Winter season was coming, winter season आ रहा था, हाँ बिल्कुल आ रहा था, इसकी भी ट्रू है। There were leaves on trees, पेड़ों पर पत्तियां थी, बिल्कुल नहीं थी भाई, होती तो वो खा लेता ना।
ओके, तो हमने कहाँ तक कवर कर लिया भाई? 18 तक कंप्लीट कर लिया, वाह। आगे फिर आपका एक पैराग्राफ है, ये अनसीन है, यानी कि बुक में से नहीं, वही बाहर से दे दिया। बाहर से वो कोई भी दे सकता है, कोई भी, बट ऐसा टॉपिक जो ईजी सा हो, जो कि ज़रूरी भी हो, ऐसा टॉपिक वो देता है। जैसे यहाँ पर पोल्यूशन वाला दे रखा है, पोल्यूशन को लेकर, तो पहले थोड़ा सा पैराग्राफ पढ़ लेते हैं क्योंकि अनसीन है, काम की चीज़ ये। पोल्यूशन पे कई बार ऐसे आ जाता है तो लिखना पड़ जाता है paragraph. Pollution is one of the most burning problem before mankind nowadays, यानी कि आजकल के लोगों के सामने सबसे बड़ी समस्या कौन सी है? पोल्यूशन की। It has taken a series from today, बहुत भयानक इसने फॉर्म धारण कर लिया आज। Man has too much in, uh, interfered with the nature, जो इंसान है बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर चुका है नेचर के अंदर। हाँ भाई बिल्कुल कर चुका है। एज ए रिजल्ट, उसी का रिजल्ट ये है। तो रिजल्ट क्या है भाई? क्योंकि इंसान ज़्यादा घुसपैठ करने लगे प्रकृति में, कोई बचाता है नहीं, डिस्ट्रॉय बढ़िया कर रहे हो अच्छे से, पेड़ पूड़ लगाया करो भाई साहब। The whole environment has become polluted, सारे का सारा वातावरण पोल्यूट हो चुका है। There are three main type of pollution, तीन प्रकार के मेन पोल्यूशन है। पता ही है, एयर पोल्यूशन। एयर पोल्यूशन कैसे होता है? आपके साउंड से, व्हीकल का साउंड, आपके डीजे, डीजे वाले बाबू मेरा गाना बजा दे तो बड़ा ज़ोर से बजाते हो, कम बजाया करो भाई। वाटर, वाटर यानी कि पानी, पानी यानी कि केमिकल, ये फैक्ट्रियों से गंदा पानी निकलता है और अच्छे से छोड़ते हो भाई साहब। और, और noise pollution, noise, sorry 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 मैंने गलत बता दिया। एयर पोल्यूशन भाई साहब आपका ये धुआं निकलता है जो गाड़ियों से निकलता है, फैक्ट्रियों से निकलता है, ये आपका एयर पोल्यूशन है। और नॉइज़ पोल्यूशन जो मैंने एयर पोल्यूशन के लिए बता दिया वो वाला, यानी कि आपका डीजे वाला बाबू यहाँ पे आएगा नॉइज़ पोल्यूशन में, ठीक है। आगे एयर पोल्यूशन बता दिया। Air pollution is mostly caused by smoke coming out chimney, factories, milk, workshop etcetera. It causes lung disease. इससे क्या होता है भाई? इससे फेफड़ों की बीमारियाँ हो जाती है, asthma, eye flu and eye burning and headache, सिर दुखने लग जाता है। तो अब क्वेश्चन देखते हैं, ढाई ढाई नंबर के बना के लिखने पड़ेंगे बढ़िया वाले। What is the most burning problem nowadays, कौन सी ज़्यादा भयानक समस्या कौन सी है? अगर तो सिंपल लिखोगे पोल्यूशन तो नंबर ढाई में से आधा ही मिलेगा मेरे को लग रहा है। तो पूरा भाई लाइनें देखो, पाँच छः छोड़ रखी है, पाँच लाइनें भरनी है पूरी की पूरी। इसका आंसर आपको ऊपर भी नहीं मिलेगा, आपको खुद की नॉलेज काम में लेनी पड़ेगी, तो डिटेल में लिखना पड़ेगा पोल्यूशन क्या होता है, ये प्रॉब्लम क्यों है। तो pollution is the most burning problem before mankind today क्यों है, किस प्रकार के पोल्यूशन हैं, क्या उनके कारण है, क्या उसके कॉजेज हैं, क्या उसके रिजल्ट हैं, ये भी आपको बताना पड़ेगा। <clears throat> फिर है write the cause of air pollution. Air pollution के क्या क्या कॉज हैं, क्यों होता है, कहाँ से होता है, तो ये भी आपको डिटेल बताना पड़ेगा भाई। एयर पोल्यूशन वही फैक्ट्रियों, फैक्ट्रियों वाला धुआँ निकलता है, व्हीकल्स चलते हैं उनसे निकलता है, ये केमिकल्स जो आपके परमाणु क्या कहते हैं इनको, प्रैक्टिकल किए जाते हैं ना, रिसर्चेज की जाती हैं, बड़े बड़े केमिकल्स के प्रोडक्ट बनते हैं, फैक्ट्रीज बनती हैं, तो ये यहाँ से धुआँ निकलता है, केमिकल्स निकलते हैं, ये सारे के सारे उसके कॉज हैं। और पेड़ काटे जा रहे हैं, ऑक्सीजन कम होती जा रही है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती जा रही है, तो ये भी एक कॉज बन जाएगा आपका। फिर आपका why why has environment polluted, वातावरण पोल्यूट क्यों हो चुका है, इसके अंदर आपको सारे बताने पड़ेंगे। एयर पोल्यूशन वाले कॉज बता देना, वाटर वाले बता देना और अपने नॉइस वाले बता देना। ये सारे मिलकर आपका पूरा एनवायरनमेंट कहाँ से गंदा हो रहा है, क्यों हो रहा है, प्लास्टिक के बारे में लिख देना, ठीक है, ये सारा आपको लिखना पड़ेगा, फिर जाके वो उसके दो नंबर देगा। फिर which of the M C Q ये आपके ईजी रहेंगे। Which of the following is not the type of pollution, इनमें से कौन सा पोल्यूशन नहीं है। एयर पोल्यूशन होता है, वाटर पोल्यूशन होता है, फूड पोल्यूशन, अरे फूड पोल्यूशन कहाँ पे होता है, भोजन थोड़ी गंदा कभी होता है, पोल्यूशन थोड़ी होता है इसके अंदर, तो इसका सी वाला सी हो जाएगा, यानी कि सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आपका है भाई राइट ट्रू और false, pollution is burning problem, yes बिल्कुल सही है, बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है। एयर पोल्यूशन कॉज्ड हेडेक, क्या एयर पोल्यूशन से हेडेक होता है, तो पैराग्राफ के अकॉर्डिंग देखो तो लिखा हुआ है भाई, लास्ट लाइन में देखोगे, it causes lung disease, asthma, eye flu और आई बर्निंग, हेडेक एटसेट्रा, तो भाई ये भी आपका ट्रू हो जाएगा, दोनों ट्रू हो जाएंगे। <clears throat> सेक्शन सी शुरू हो गया। ओके एक मिनट एक मिनट, ओके तो सेक्शन सी के अंदर आपका राइटिंग वाला पोर्शन आ जाता है, आपका लेटर, कहानियाँ, पैराग्राफ यही मिलेंगे आपको। तो ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन यहाँ पे आपको दे रखा है भाई, या तो एप्लीकेशन आएगी या फिर लेटर आएगा, दो ही आपके पास। लेटर एप्लीकेशन क्या होता है अच्छे से पढ़ लेना। लेटर दो प्रकार के होते हैं, ऑफिशियल, अनऑफिशियल। ऑफिशियल के अंदर आपकी एप्लीकेशन होती है, ठीक है। सिंपल बताऊं तो ऑफिशियल लेटर जो कि ऑफिस वालों को लिखे जाते हैं, जिनकी जॉब होती है, जिनके आप पोस्ट में दा लगाते हो, the principal, the head master, the director, the editor, ये वाले। और दूसरे आपके रिश्तों वाले, घर वाले, इनफॉर्मल इन्हें घर वाले, ये पापा मम्मी को, अंकल आंटियों को लिखते हुए वाले लेटर। यहाँ पे क्या लिखा है, you are you are राज। ध्यान देने वाली बात यह है कि भाई साहब जो नाम वहाँ यहाँ पे दिया हुआ होगा, जो एड्रेस यहाँ पे दिया होगा, आपको वही एड्रेस लिखना है। इसका पैटर्न क्या होता है, इसके लिए अपने इसी चैनल पर Literature'sWorld पर प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे एक वीडियो पड़ी है, पैटर्न बता रखा है, अच्छे से समझा रखा है, फॉर्मल क्या होता है, इनफॉर्मल क्या होता है, एड्रेस कैसे लिखना है, क्या चीज़ है, वो सारा कुछ समझा रखा है। तो साथ ही साथ उस वीडियो को देख लेना, इसके एंड में मैं वो मेंशन कर दूंगा, जब वीडियो खत्म होती है वहाँ पे आ जाएगा, वहाँ पे क्लिक कर देना और वीडियो चल पड़ेगी, देख लेना। बड़े काम की है। और ये वीडियो तो लेटर एप्लीकेशन तो आपके नाइन्थ में, टेंथ में यार ज़िंदगी भर काम आएंगे, ईजी तरीके से मैंने समझा रखा है।
तो यहाँ पे तो क्या है कि आपको बुखार हो चुका है और आपको छुट्टी मांगनी है अपने हेड मास्टर से या प्रिंसिपल से। तो यहाँ पे प्रिंसिपल है तो प्रिंसिपल यूज़ करना है भाई। प्रिंसिपल आएगा तो फिर आपको या तो कोई कॉन्वेंट स्कूल लगाना पड़ेगा या फिर सीनियर सेकेंडरी लगाना पड़ेगा, क्योंकि सेकेंडरी के लिए आपका हेड मास्टर आता है, सीनियर के लिए फिर आपका प्रिंसिपल ही बैठता है वहाँ पर। तो ये तो आप यहाँ पे लिखने पड़ेगा। ऊपर ऊपर एड्रेस लिख दोगे, जैसे जयपुर लिखा तो जयपुर लिख दो, कोई नगर बना सकते हो रामनगर 150 जयपुर। फिर लाइन छोड़ के आपको डेट लिखनी होती है, डेट के अंदर पहले तारीख लिखनी होती है। अपना पेपर 27 को है तो आप लिखोगे 27 अप्रैल और 2022। फिर किसको लिखना है, द प्रिंसिपल, तो द टी कैपिटल रहेगा, प्रिंसिपल में पी कैपिटल रहेगा। द प्रिंसिपल गवर्नमेंट, कौन सा स्कूल है यहाँ पे लिखा ही नहीं है, स्कूल का नेम क्या लिखा है, गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल, नीचे लिखोगे जयपुर। फिर सब्जेक्ट लिखोगे फॉर लीव। फिर आपका सर, सर लिखना क्योंकि यहाँ पे इसने कहा है कि, अ, write an application to your principal requesting him, him इसका मतलब वहाँ पे वो जो प्रिंसिपल है वो आपका मेल है, तो आप सर लिखोगे मैडम नहीं लिखोगे फिर गलत हो जाएगा। तो हेडिंग थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लेना भी करना क्या है, किसको लिखना है, क्यों लिखना है। फिर आपने वो अपना सारा डिटेल में बताना है कि भाई मेरा नाम ये है, क्लास ये है। नीचे नीचे जाकर थैंकिंग यू जरूर लिखना, थैंक्स नहीं, थैंकिंग यू, ओके। फिर आपका योर्स ओबिडेंटली नेम आ जाएगा। नेम जो ऊपर था राज है तो राज ही लिखोगे, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है। बाकी पैटर्न आप अच्छे से देख लेना, वीडियो जरूर देखना एप्लीकेशन का पैटर्न। इसके ऑप्शन में आपको दे रखा है कि या तो भाई ऊपर वाला करो या फिर ये वाला करो। अब यहाँ पे क्या देगा, इसको पढ़ लेते हैं। Imagine you are Neha, you got a birthday gift from your friend Lakhni, write a letter to your friend to give thanks. अरे आपकी सहेली ने आपको गिफ्ट भेजा है, उसका थैंक यू बोलना है। तो ऊपर वाला आपका फॉर्मल लेटर था, ये आपका इनफॉर्मल है, तो जो आपको ईजी लगे वो कर सकते हो। अब सीधा यहाँ पे एड्रेस लिखोगे और एड्रेस के बाद डेट लिखोगे। डेट के बाद में ओके, एक बात ध्यान रखना, एड्रेस और डेट तो भाई साहब आज कोई भी लेटर है, चाहे फॉर्मल चाहे इनफॉर्मल चाहे एप्लीकेशन कुछ भी है, डेट और सबसे पहले एड्रेस और लाइन छोड़कर डेट पक्का ही लिखी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख के माय डियर फ्रेंड लिख दोगे, पूरा उनको बता दोगे कैसे बर्थडे मनाया, क्या कुछ था, गिफ्ट बहुत बढ़िया था, उसके लिए थैंक यू बोल देना। बट नीचे नीचे अब जैसे ऊपर किया था थैंकिंग यू, यहाँ पे थैंकिंग यू नहीं आएगा। यहाँ पे आपको जो पापा को लिखा तो विश कर देना बाकी फैमिली को, मम्मी को लिखा तो पापा को विश कर देना, अंकल को लिखा तो उनके आंटी को और बच्चों को विश कर देना। तो जैसे कि wish to uncle aunty, wish to your cousin sisters, wish to father, ये अलग अलग रहेंगे अलग अलग आपके लेटर्स के लिए। तो लेटर आप सारे के सारे बस इन बातों को थोड़ा ध्यान से देख लेना भाई नंबर, क्योंकि ये चीज़ रीडिंग के अंदर आपका स्किल देखा जाता है कि आपको क्या लिखना आता है, कैसे लिखना आता है। इसके बाद में ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, ओके, इसमें क्या करना है, ओके एक मिनट एक मिनट, एक घंटा होने वाला हो गया भाई, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई। चलो एक घंटे में शायद कवर हो जाएगा। वहाँ पे आपको ढाई घंटे करने हैं, मैंने एक घंटे घंटे में कर दिया। राइट है स्टोरी, सीधी सी बात है भाई साहब, कहानी लिखनी है। ऑप्शन होगा या तो कहानी लिखनी होगी या फिर लिखना होगा पैराग्राफ। ऐसा भी हो सकता है कि वो दो कहानियाँ दे दे, ऐसा भी हो सकता है दो पैराग्राफ दे दे। अब इनका ब्लू प्रिंट है बोर्ड वालों का, चलना तो इनको इनके अकॉर्डिंग चाहिए, तो बंदा फिर अपने कहानियाँ कहानियाँ याद कर ले, पैराग्राफ छोड़ ही दे। बट नहीं, ऐसा मत करना, जो बढ़िया बढ़िया कहानी है ईजी से वो सारी पढ़ लेना। बचपन से आप वही पढ़ते आ रहे हो, शेर चूहे वाली कहानियाँ वो ज़रूर पढ़ लेना। और मेरे को लगता है, मेरे अकॉर्डिंग देखते हैं कि सही जाता है कि नहीं जाता, शायद आपकी लॉयन एंड माउस वाली ये ज़्यादा चांसेस आने हैं किसके। और लेटर के अंदर भी आपका मेरे को लगता है वो ली वाली पक्का ही देगा, हो सकता है वो मैरिज के लिए कह दे या फिर अर्जेंट वर्क के लिए कह दे। तो देखते हैं, बाकी तो वो पेपर होने पर देखते हैं क्या बनेगा। नीचे आपका अच्छा ये कहानी दे रखी है वंस, ये तो आपका ग्रीडी डॉग वाली दे रखी है। अच्छा ग्रीडी डॉग और वो लॉयन एंड माउस, ये दोनों थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है इनको, जिनको लगता है कि हम बहुत ही वीक हैं वो तो वही इनका रट्टा ही लगा लो, मैं तो फिर ये कहूँगा, ठीक है, ताकि आपके फ्री के दस नंबर है यहाँ पे। या फिर ये नीचे वाले पैराग्राफ, पैराग्राफ भी आपके जो इंपॉर्टेंट है उनके मैं नाम बता देता हूँ, जैसे कि माई स्कूल माई फ्रेंड, ठीक है, माई फ्रेंड माई स्कूल, और आपका एनुअल फंक्शन पिकनिक, और, और तो ज़्यादा कोई है नहीं। माई बेस्ट बुक हो सकती, बुक तो नहीं, वो तो टेंथ के लेवल पे चले जाएगा। माई स्कूल और माई बेस्ट फ्रेंड, और हाँ माई क्लास टीचर या फिर बेस्ट क्लास टीचर, ये क्लास टीचर वाला आने के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं। कहानियों में अगर दो चार और पढ़नी है तो ग्रीड डॉग होगी, टेलीफोन और टेलीफोन क्या टेलर वाली होगी, और एलिफेंट वाली होगी, और बीर वाली होगी, ठीक है, और वो क्लेवर फॉक्स वाली होगी, ये वाली थ्रस्टी क्रो, हाँ थ्रस्टी क्रो जरूर पढ़ के जाना, क्योंकि कहानी आपकी उधर भी काम आ जाएंगी और इधर भी काम आ जाएंगी, ठीक है। इसके बाद में भाई नीचे लो भाई, नीचे कुछ नहीं है, हमने लगभग एक घंटे की वीडियो के अंदर सारा पेपर कवर कर लिया। ये सारे के सारे पेपर्स आपको डाउनलोड करने हैं तो वही गूगल पे सर्च कर लेना, टेंथ Model paper English, वहाँ पे सारे मिल जाएंगे। अकेला इसका तो क्या मिलेगा, सारे मिल जाएंगे। अगर आपको लगे कि कुछ सीखने को मिल गया, कोई चीज़ बढ़िया लगी है, तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना भाई, अगर आपको बढ़िया लगे, क्योंकि आगे वीडियो आपको ऐसी मिलती रहेंगी, कोई भी लेवल पे, टेंथ लेवल पे, प्लस टू लेवल पे। वो तो एडवर्टाइजमेंट होती है हमारी यूट्यूबर वालों की। अच्छा लगे तो बंदा अपने भी कर लेगा, नहीं लगेगा तो भाई नहीं करेगा। शेयर वेयर अपना आपकी मर्जी है, ठीक है। तो देखते हैं आगे कौन सी वीडियो बनाएंगे, उसमें मिलेंगे। Bye bye, again all the best, बढ़िया करके लेके आना। अगर पेपर हो जाए, कितने कर, कितने करके आए हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना कि सर इतने के नंबर का हमको लगता है कि हमने कर दिया, ठीक है। Bye bye, thank you.